मैं बहुत सारी कार्स में बैठा हूँ लेकिन बाई बोलेरो में बहुत ही ज्यादा उचा फील कर रहा हूँ बाई बैठे बोलेरो में सब एसल वीडियो लिया आए आपके लिए और इसमें 80,000 रुपे की S3 लगी हुई है अभी अपने साथ मैं है महिंद्रा बोलेरो इसमें multiple variants आते हैं ये इसका top end variant है यानि की basic optional variant है पर जो लोग बोलेरो को पसंद करते हैं वो बोलेरो को ही लेते हैं आई इसका को एक वागराउंड कर लेते हैं ये वीडियो जो आपके लिए कापी रहादा इस पेसल है क्योंकि मैं आपको इस कार के वारे में सब कुछ जाएंगे लेकिन जो अभी अपने साथ में color खड़ा हुआ है cream shade में है white shade में है यही सबसे आदा बिखता है सबसे आदा यही पसंद किये जाता है चावी की अगर बात की जाए तो इसमें कंपनी दो चावी ओफर करती है एक तो नॉर्मल रिमोट वाली है कुछ इस तरीके क महिंद्रा का नया वाला लोगो है यह रेखिएगा और दूसरा इसमें यह रेखिएगा सेंटर लॉकिंग सिस्टम वाला बटन में लियाता है लॉक अलॉक एड फॉलो मी हैंड लेम का आई यह बात कर लेते हैं इसके डामेंशन की इसकी लेंथ है 3.99 मीटर की विट है 1.74 म इसमें ग्राउंड प्रेंस मिलता है लगबग 180 mm का और इसका वील बेस है 2,680 mm का यह है इसकी प्रॉपर फ्रेंट प्रोफाइल में महिंद्रा का नया वाला लोगों मिलता है स्मार्ट लीजर फ्रोम का यूज किया गया है यह देखिएगा फ्रेंट ग्रिल का जो पैटन है कुछ इस तरीके का है एडलाइट की अगर बात की जाए है हैलोजन बल्ब के साथ में है ये देखिए फटेंट है यह देखिए फट इसको काफी जवर्दस बना रहे है दो वॉसर इधर यह मिल जाते हैं फ्रेंट इसकेशागी के पैटन में दीए गई है बाई बॉनट पर यह top end variant है और इसमें 80,000 रुपे की S3 लगी हुई है जिनकी लिस्ट वो लगी है मैं आपको आगे दिखाऊंगा बात करते हैं इसके front suspension की front में company ने FS coil spring suspension लगा कर दी है 15 inches के इसमें अलॉइ भी लगे हुए है अलॉइस का pattern जो है कुछ इस तरीगे का है center में महिंद्रा का logo लगा हुआ है C8 company के best quality tubeless tire offer किये है और प्रोफाइल इसकी है 215-75R15 और इसमें front में disc braking system मिलता है fender का जो pattern है कुछ इस तरीगे का है saturn indicator इधर यह side में दिये गई है कि यह देखिएगा दोर इसका कुछ इस तरीगे का है काफी जवड़ता वार्बियम कुछ इस तरीगे का है dual tone में काफी ultimate लग रहा है इधर यह footrest लगा हुआ है यह देखिएगा door handle जो है कुछ इस तरीगे का है rain visor इसमें लगे हुए है roof rails लगी हुई है यह देखो यह देखो यह hinges सी तो इसकी पैचान है graphics देखो कुछ इस तरीगे की है इधर यह bolero b6 का इधर यह beige लगा हुआ है left side में इस कार में लेफ साइड में 50 लीटर की मिलती है बात करते हैं इसके रियर सेस्पेंसन की रिए में कमपी ने रिगेड लीब स्पेंसन लगा कर दिये है और रियर में इसमें ड्रम रेकिंग सिस्टम मिलता है प्रोफाइल सबको सेम है सिएट कंपनी का बेस्ट क्वाल्टी का ट्यूब्लेस टायर एंड ये नेटी का टायर प्रोफाइल 215 75 R15 रेडियल और ये ट्यूब्लेस टायर है पाई राइट साइड में फ्यूलेट दिये गया है यूरिया यानि की एड़ ब्लू डालने के लिए इसकी प्रॉपर रियर प्रोफाइल हाई मौंटेड यहां पर ये श्टॉप लैम दी गई है एंड इस्पोईलर ये रेखिएगा लोग को काफी जवर्दस बना रहा है रियर बिंट सील पर यहां पर वाइपर मिलता है लेकिन कोई भी डिफागर नहीं मिलता है टेल ये चाजी लगाने का सेक्षन और ये देखिएगा स्टेपनी इसकी इदार लगी हूई है याने की स्पीर वील का इदर लगा हुए है बोलेशो का श्र shrine कराहिए जडर का लगा धीम पधा कहा है नीचे तर लेशले बीदार सायड में सायड में आईए इसका इंटेडियर द चलते हैं यह देखो तोड़ा बहुत इस पेस है और इंटीरियर इसका कुछ तरीके का है कि कि हाइट अजस्ट कर सकते हैं कि में हैं नहीं डिकलाइन करने के लिए इदर देखो पूरा पूरा लौहा लाट सिस्टम इदर दिया गया है एबीजी पैडल्स मिल जाते हैं कि इदर यह देखो राइट कंट्रोल करने के लिए आइडिल स्टाट इस्टॉप बटन इसी इदर यह दिया गया है वाइट साड में एग्निशन को दिया गया है पटावाट से मैं चाबी को इंसर्ट कर लेता हूं इस्टेरिंग वील का जो पैटान में कोज तरीके का है लेतलमीर दिया गिया है यहां पर काफी सारी इनफरमापा एंटी काफी सारी इंफ्रमेशन सेयगी तेसंन नाममात के लिए एकego ओन मेला सिपनुख देखो sms और यह कोग ड्राइबर सैड तिरडने के ज्न दिया गिया गिया है कोई यहां पर द्र। mu बिल्कुल ही लिफाफा दे लिया है और इधर यह लाइट ऑन अफ करने के लिए है यह देख लेते हैं ग्लब बॉक्स इसका कुछ इतना स्पेज़ेस में मिल जाता है तो चाहिए पड़े लिए कि उसकी चाहिए हो यहां का दो इसी वैंट तरफ यहां इपर यह फ्सकी क्रीजिशक्र दिया गया है औउरिच Verm Commissioner लगाने के लिए रिचरजिंगर के लिए मिंजिट के लिए के दो शींच पोड यहीतर्चंगर और रीसी के लीए निचेतरफ टोडर इस जाफैंच यह पीछे वाले डिफोगर डिफोगर है इसमें फ्रेंट वाला वेज़ा है अपर ग्लाफ में नहीं हूं यह आप ग्लोवर को इसमें पर देखने के लिए पांच गयर इसमें दिये गई है यह एंडब्रेक टोकाप होलडर यह देखो महिंदर अपनी बोलेरो बोलेरो नियो स्कॉर्पियो इसकॉर्पियो क्लासिक मैं यहां पर ही विंडोउस कंट्रॉल बटन देता है दें देंड़ को इतना इसले जाता है सीट कवर इसमें लगा हुआ है सीट कवर की जो कॉलिटी अच्छी है एड्रे इसमें मील याता है और यह एज़ेस्टेबल है बाइध बात सब्सक्राइब है और लेग रूम भी ठीक्ता काफी जो वर्दस मिलता है रफ एंड टफ गाड़ी है वह यह बात तो है और मैंने आपको इसकी फर्स्ट देखा दी है यह बाहर निकलते हैं चलते हैं इसकी सेकंड रो में देखते हैं क्या कुछ मिलता है कि इतना इस पर मिलता पीछे वाले दरबाजों में यहां पर यह बटन दे रहेती है लेकिन वाई को और प्यों क्लासिक में यह बटन रियर वाली डूर पर नहीं मिलता है बोलारो मिल्दा है काफी अच्छी बात है यह साफ टैच यह रेखो काफी जबड़ता से आई अंदर बैचते हैं अधर व तो सब्सक्राइब अब जायंतने तो सब्सक्राइप में बिल्कुल भी नहीं हम यह सूली देख़ एदर को भी नहीं है तो दीक है और इसकी सीर जो है काफी रī्यादा कंफाटेब्ल लगाए तो कवर की से मिलों भी और से तीड बर उसानी बलसी कम्स van न भे ली sem प्रीप एड़ेस्टेबल है कुछ इस तरीके का वाई कमफर्ट तो है बोलारोम है यह बात तो मानना पड़ागी जिसकी को भी वमिट वगएरा होती है उल्टी बगएरा होती है मुझे नहीं लग रहा है बोलारोम को उल्टी है कैसे आपकी गाड़ी है आई इसका टेल गेड ओपन कर इसको कर दो भाई बात कर लेता है वहां की जहां से इसकी कंपनी केवलब केवल डीजल इंजन ही देती है 1.5L का इसमें डीजल इंजन मिलता है इसकी डिस्पेस्मेंट है 1493 त्मीं भी एच पीगी तीनिजाद शेट आर्पिम पर और इसका मैंक्जुम टॉर्ग है दो सदस्टन मीटर का इनका यह सोरूम उत्तर प्रदेश के इतावा जले के मैंसिटी इतावा में एविलेबल है यदि आपको महिंतरा का कोई भी प्रोड़क्ट चाहिए हो तो आप इनसे कॉंटेक्ट कर सकती हैं इनका कॉंटेक्ट नमबर और इनका एड्रेस में आपको इस वीडियो के डिसकप् मिल दिया है तो भाई फाइनली मैंने आपको इस कार के बारे में सब कुछ डिटेल में बता दिया है आईए बात कर लेते हैं प्राइज मैलेज सर्विस वारंटी रोज एंड कॉंट के साथ साथ मेरे पर्सनल ओपिनियन की महिंद्रा कंपनी अपनी इस नई कार पर तीन साल की स्टर्नेट वरेंटी देती है और एक लाग किलो मीटर तक इस्टर्नेट वरेंटी देती है जिसको आप अपनी रिक्वार्मेंट के साथ से एक्ष्टेन भी करवा सकती हो मैलेज के अगर बात की जाए लगबग यह 15-16-17 के आसपास आरम से निकल कर दे देगी फिर डिप अपने दिखाया इसकी एक सुन प्राइज लगबग 10,80,000 रुपए और आते यह पड़ जाएगी लगबग 12,50,000 रुपए के आसपास प्राइस का प्राइस का प्राइज की हर दिश्टेक की हर तोरूम की जो प्राइज होती अलग लग होती है प्लस-माइनस पांस-दस जा इंस्ट्राग्राम एंड अभी पर भी फॉलो कर लीजियो कि मैं आप लिए ऐसे ही इंटरस्टिंग वीडियो और इंपोर्टन वीडियो ची हां भाई इंपोर्टन वीडियो समय समय पर्ला आता रहता हूं जय हिंत बंदे मात्रम